नमस्कार दोस्तों, अभी जो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये GDS conduct and engagement rule का रूल नंबर 24 है। आप यहाँ देख सकते हैं रूल नंबर 24 और ये क्रिटिसिज्म ऑफ गवर्नमेंट है। आपने सुना होगा कि कोई भी सरकारी कर्मचारी हो, चाहे फिर वो स्टेट गवर्नमेंट का हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो एम्प्लॉय हो या फिर कोई अधिकारी हो, कर्मचारी अधिकारी कोई भी हो, किसी भी सरकार में हो, वो सरकार के नीतियों का उल्लंघन नहीं कर सकता। जो सरकार पॉलिसीज़ बनाती है उसको वो क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकता। एक तरह से सरकार की नीतियों की आलोचना कोई भी सरकारी कर्मचारी नहीं कर सकता, फिर चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो। और सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय के लिए रूलिंग है सीसीएस कंडक्ट रूल 1964, आपको पता होगा। इसके तहत कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय या ऑफिशियल्स गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकता, गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकता। जो भी पॉलिसीज़ गवर्नमेंट लाती है टाइम टू टाइम उसको एक्सेप्ट करना पड़ता है उसको। और उसी तरह से स्टेट गवर्नमेंट का भी है, स्टेट गवर्नमेंट का अपना एक अलग रूलिंग होता है। और ग्रामीण डाक सेवक जो होते हैं डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के, इनके लिए भी एक रूलिंग है। और ये आपको पता ही है कि GDS conduct and engagement rule के तहत होता है, सब कुछ गवर्न होता है जीडीएस का। तो उसी में है रूल नंबर 24, अभी जो आप देख रहे हैं इसके बारे में फुल डिस्कस करेंगे। रूल नंबर 24 में क्या है, क्रिटिसिज्म ऑफ गवर्नमेंट। अब देखिए, ग्रामीण डाक सेवक कोई भी हो वो भी गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकता, सरकार के नीतियों की आलोचना वो नहीं कर सकता। लेकिन किस सिचुएशन में ऐसा कर सकता है, किस में नहीं कर सकता है, वो हम पूरा डिटेल में देखेंगे आज रूल नंबर 24। सारे जीडीएस भाई बहन जितने भी है सबको ये जानना ज़रूरी है और अपना अधिकार सभी के लिए जानना ज़रूरी होता है। तो देखिए, सबसे पहले स्टार्टिंग से देखते हैं। No sevak shall in any radio broadcast or in any document published in his her own name or anonymously or pseudonymously or in the name of any other person or in any communication to the press or in any public utterance make any statement of fact or opinion. <clears throat> कोई भी ग्रामीण डाक सेवक हो, जिस भी कैटेगरी का हो, फिर चाहे वो GDS BPM हो या फिर ABPM हो या फिर वो डाक सेवक हो, डीएस हो। डाक सेवक आपको पता है डिपार्टमेंटल ऑफिशियल में काम करते हैं, और जो बीपीएम ये बीओ में और एबीपीएम भी बीओ में काम करते हैं। तो कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं देना है, और कहाँ नहीं देना है तो हमने देखा रेडियो ब्रॉडकास्ट में, और कहीं भी पब्लिश नहीं होना चाहिए, कम्युनिकेशन किसी भी प्रकार का मीडिया में नहीं जाना चाहिए। कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए जिससे ये तीन कंडीशन पैदा हो। वन टू थ्री आप देख सकते हैं, तीनों कंडीशन हम देखेंगे आगे। लेकिन ध्यान में रखना है कि कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए पब्लिक में कि इससे तीनों कंडीशन पैदा हो। एक एक कंडीशन देखेंगे। सबसे फर्स्ट में देखिए, which has the effect of any adverse criticism of any current of recent policy or action of the central government or a state government. देखिए, time to time central government हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट हो, अपनी अपनी पॉलिसीज़ बनाते हैं और उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए बेस लेवल पे भेजते हैं। तो उनकी पॉलिसीज़ पर बहुत बैड कमेंट्स भी आते हैं, नेगेटिव कमेंट हम देखते हैं पब्लिक द्वारा।
और कुछ पॉजिटिव कमेंट भी आते हैं। तो जो भी वो नीतियाँ बनाते हैं उसके ऊपर बैड कमेंट्स नहीं करना है ग्रामीण डाक सेवक को, इसका ध्यान रखना है। फिर चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की नीति हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट की नीति हो, उस नीति पर बैड कमेंट कोई किसी भी ग्रामीण डाक सेवक को नहीं करना है। और देखिए दूसरा, सेकंड में क्या है, which is capable of embarrassing the relations between the central government and the government of any state. मतलब कोई ऐसा स्टेटमेंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के रिलेशन को धूमिल करे, उसके रेपुटेशन को ख़राब करे, ऐसा स्टेटमेंट नहीं देना है। अब देखिए लास्ट वाला कंडीशन देखते हैं, लास्ट क्या है ये, which is capable of embarrassing the relations between the central government and the government of any foreign state. Bharat सरकार और जो फॉरेन की स्टेट गवर्नमेंट है उनके बीच में भी रिलेशन एक अच्छा बना होना चाहिए। ध्यान रखना है इस बात का कि ऐसे भी कमेंट्स नहीं करने चाहिए जिससे फॉरेन के रिलेशन इंडिया से ख़राब हो, भारत सरकार से फॉरेन की सरकार के रिलेशंस ख़राब हो, ऐसे स्टेटमेंट भी आपको नहीं देना है। और इसका ध्यान रखना है कि ऐसे स्टेटमेंट आपको किस प्लेटफॉर्म में नहीं देना है। हमने सबसे ऊपर देखा था रेडियो ब्रॉडकास्ट, मतलब पब्लिकली आप समझ जाइए, पब्लिकली कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं देना है, ना ही लिखित में या फिर ओरली आपको करना है, किसी भी प्रकार के कम्युनिकेशन में उसमें हस्तक्षेप आपको नहीं करना है। तो इस बात का ध्यान रखना है, कोई भी नेगेटिव कमेंट्स सरकार के पॉलिसीज़ पर आपको नहीं करना है, कोई भी ग्रामीण डाक सेवक को। सबसे नीचे देखिए ये वाला, ये वाला पॉइंट देख लीजिए, provided that nothing in this rule shall apply to any statement made or views expressed by a sevak in his her official capacity or in the due performance of the duties assigned to him. अगर कोई ड्यूटीज़ उसको असाइन की गई है और ड्यूटीज़ के दौरान ऑफिशियल कैपेसिटी के अंदर अगर उसने ऐसा कुछ कहा हो तो उस पर ये रूलिंग अप्लाई नहीं किया जाएगा। इसलिए मैं बार बार फोकस कर रहा था आपको इस पर, रेडियो ब्रॉडकास्ट पर और पब्लिकली कुछ भी कम्युनिकेशन में मीडिया के थ्रू, वहाँ पर आपको स्टेटमेंट नहीं देना है। लेकिन अगर आपको कोई ऑफिशियल ड्यूटी असाइन की गई है अथॉरिटी द्वारा, तो वहाँ पर अगर आपने ऐसा कुछ बोला, मतलब वहाँ अगर आपको ज़रूरत पड़ी ऐसा बोलने की, तो वहाँ आप बोल सकते हो, उस पर आप, आपके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाएगा। देख सकते हैं आप, provided that nothing in this rule shall apply to any statement made or views expressed by a sevak in her official capacity or in the due performance of the duties assigned to him. तो इस पर आपके खिलाफ ये रूलिंग अप्लाई नहीं होगा। बाकी जो आप ऊपर हमने देखा, जो कम्युनिकेशन के थ्रू या फिर मीडिया के थ्रू या रेडियो ब्रॉडकास्ट में आपको स्टेटमेंट नहीं देना है, लेकिन ड्यूटीज़ अगर है, ड्यूटी टाइम में अगर आप हैं, आपको देने की आवश्यकता पड़ रही है तो आप दे सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, सरकार को क्रिटिसाइज़ नहीं करना है, जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ है उसको एक्सेप्ट करना है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।